हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अमित और आप देख रहे हैं आपका favourite channel Garden Gyan. Thank you. नमस्कार दोस्तों, Garden Gyan चैनल में आप लोगों का स्वागत करता हूं। आपके सामने है देखिए Mandevilla का plant ready, और इससे खूबसूरत प्लांट दोस्तों शायद कोई होगा। बहुत सुंदर और कॉस्टली भी आता है दोस्तों। ये आपके पास नहीं है तो ज़रूर लाइएगा। ये देखिए, ये इसका प्लांट है। यहाँ से कटिंग करके मैंने नया प्लांट बनाया है दोस्तों। और ये सेंसिटिव प्लांट होता है, इसीलिए दो प्लांट रखना ज़रूरी होता है। ये देखिए, ये मेरा नया प्लांट है। इसको बनाने के लिए दोस्तों मुझे बस पंद्रह दिन लगा। ये दोस्तों आप भी कर सकते हैं अपने घर में, और करना ज़रूरी भी है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको Mandevilla को कैसे प्रोपागेट करना है। बहुत आसान तरीका है, आइए देखते हैं। ये देखिए, ये है Sphagnum moss, ड्राई होके है, और ये वन एटी रुपीज़ किलो मिल जाता है। अगर नहीं मिलता है तो आप इसे मंगाना पड़ेगा ऑनलाइन। और इसे पानी में भिगो के मॉइस्ट करना है। ये देखिए पूरा भीग गया है पानी में। ये पानी अपने अंदर खींच लेता है। कुछ देर ऐसे रख के आपको निकालना है इसको और निचोड़ लेना है। और इसको देखिए दोस्तों, अपने जो Mandevilla का plant है उसमें आप लगा दीजिए और पॉलीथीन से रैप कर दीजिए। जो नोड एरिया है दोस्तों वहीं पे आपको ये करना है। वहाँ पे रूट नहीं भी हो तो दोस्तों ये पंद्रह दिन में रूट आ जाएगा, क्योंकि ये मॉइस्ट रखता है एरिया को। और ये देखिए बारिश का सीज़न है और ऑलरेडी नोड एरिया से रूट दिख रहा है मेरे को थोड़ा थोड़ा, तो ये आसानी हो जाएगा दोस्तों रूट निकलने में। ये पंद्रह दिन के बाद का शूटिंग है दोस्तों। प्लांट का ग्रोथ तो शानदार चल रहा है और देखते हैं रूट बना है कि नहीं बना है। बर्ड सब आए हुए हैं और ये पॉलीथीन को हटाने के बाद पता चलेगा दोस्तों।
ये देखिए, ये बहुत शानदार रूट बना है दोस्तों। और इसको यहाँ से कटिंग करके नया प्लांट बना लूँगा मैं। ये दोस्तों ढाई सौ तीन सौ रुपया में आता है और एक प्लांट आपका बन गया तो आपका ढाई सौ तीन सौ रुपया का बचत हो गया। और एक शार्प कटर के साथ इसको काट लीजिए। और देखिए इतना रूट काफ़ी है नया प्लांट बनाने में। और इसको मैं लिया हूँ देखिए फिफ्टी परसेंट गार्डन सॉइल और फिफ्टी परसेंट कोकोपीट है, पोरस मीडिया है। और ये बारिश का सीज़न है दोस्तों, तो फंजीसाइड ज़रूर डालिएगा इसमें, नहीं तो फंगस लगने का भी खतरा रहता है। यहाँ सेंटर पे ऐसे लगा देना चाहिए। और ये है फंजीसाइड, साफ या बाविस्टीन आप कुछ भी ले सकते हैं। फंजीसाइड देने पर प्लांट ड्रॉट नहीं होता है दोस्तों। और ये देखिए, ये सेंटर में मैं लगा दिया हूँ और इसको अभी शेडी एरिया में रखूँगा पाँच छः दिन। उसके बाद मॉर्निंग सनलाइट में इसको ये प्लांट आराम से सर्वाइव कर जाएगा दोस्तों। और ऊपर से थोड़ा सा वाटर दे दूँगा ताकि रूट सेट हो जाए इसमें। ज़्यादा पानी नहीं देना है दोस्तों, नहीं तो रॉट हो सकता है। ये था दोस्तों मेरा Mandevilla के एयर लेयरिंग के ऊपर एक छोटा सा वीडियो। अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ये मेरा रिक्वेस्ट है। फिर जल्द मिलते हैं और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।